Dharmpal tour channel में आप सभी का स्वागत है। हाय दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप? फिर मैं आपके लिए एक और video लेके आया हूं, जिस video में आप देखेंगे किस विधि से papad को सुखाते हैं और कैसे इसको बनाते हैं। ये तमाम जानकारियाँ इस video में मिलेगी। मेरे channel पे पहली बार आए हैं तो channel को लाइक, subscribe और बेल आइकन घंटी की बटन को दबा लें, ताकि जो भी मैं video अपलोड करूं वो कृपया आप तक पहुंच सके। चलिए video स्टार्ट करते हैं। आप ये देख रहे हैं कि papad जो है भाई साहब पूरी छत पे सुखा रहे हैं। सुखाने के बाद जो है आपको बनाएंगे कैसे वो भी हम दिखाएंगे इस video में। देख रहे हैं एक एक papad करके जो है अलग-अलग लाइनों में, ये 20 पापड़ों का लाइन है। एक लाइन में 20 papad, 15 papad, 20 papad की लाइन होती है, उसमें लगा करके ये सुखाते हैं। इस प्रकार से जब सूख जाता है, आप हमारे हाथ में देख रहे होंगे, इस तरीक़ा से इस papad को जो है जब पूरी स्ट्रांग हो जाएगा तभी हम इसको टोकरी में उठाते हैं। तो तमाम जानकारियाँ इस video में देखने को मिलेगी। video चल रही है, आप इसमें देख सकते हैं। ये टोकरी है, ट्रे है, इस सब में उठा करके आप फ्राई करने के लिए भी उसमें ले जा सकते हैं। ले जाने के बाद आप देखिए बनता किस प्रकार के है। सबसे पहले मैं उस पर विचार करूंगा। ये मैदा का घोड़ा हुआ है, आप इसमें देख रहे हैं कि ये papad का जो है जो है बना रहे हैं। इस तरीक़ा से ये मैदा पूरा बाकेट में भरा हुआ था। कुछ papad बन चुका है, थोड़ा सा और माल बचा है। और इसमें सिर्फ मैदा में सिर्फ नमक मिलाया जाता है, सोडा वगैरह ना मिलाए ताकि जो हमारी प्रोडक्ट आगे कहीं जाए तो दिक्कत हो। जितने भी हमारे माताओं बहनों हैं वो इसको काम आसानी से कर सकते हैं और इसको जेंट्स भी बहुत अच्छा तरीक़ा से कर लेते हैं। तो आप इस video में देख रहे हैं कि जेंट्स जो है ये बना रहा है, बाकी ये लेडीज़ भी कर सकती है। हर कोई के लिए जो मर्जी भी इसको papad को बना सकते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से बनाते हैं। सबसे पहले इस ट्रे में जो है तेल लगाते हैं, उसके बाद इसको डाल करके और दो बार इधर से इधर मार करके चारों तरफ फैला करके आप ये जो पानी खौल रहा है, ये जो बाकेट में देख रहे हैं जो पानी खौल रहा है, इसमें जो है डाल देते हैं ताकि वो papad हमारे उबल जाए। दोबारा से फिर देखिए, ये papad इसमें डाला, चारों तरफ फैलाया और इसमें जो है जो हमारे पानी जो है खौल रहा है इस पानी में डाल देते हैं। इस प्रकार से जो है papad बनाते हैं। हर ट्रे में जिस बार में भी डालेंगे उतने बार उसमें तेल लगाएंगे ज़रूर। तेल लगाने के बिना ही papad अगर आप बनाते हैं तो उस ट्रे में से निकलेगा नहीं। तो इस प्रकार से जो है आप papad देख रहे हैं बन रहा है। जिस ट्रे में ज़्यादा ऑयल लग जाता है उसमें जो है जल्दी होता नहीं है।
निकलता नहीं है मतलब उसमें से। तो इस प्रकार से जो है papad आप बना सकते हैं। अब ये भाई साहब जो है बनाएंगे, आपको दिखाएंगे सही तरीक़ा से। तो इस देखिए ये मैदा है, इसको पूरा घोरा हुआ है। इस टाइप के इतनी पतला जो है घोरना होता है। अब इस तरीक़ा से डाले, दो बार मारे, मिलाए और papad हो गया तैयार। देख सकते हैं इस तरीक़ा से papad बनाने का काम आता है। सिर्फ मैदा का ये papad है, इसमें कुछ भी ना डाले। जब ये papad तैयार हो जाता है तो आप इसको एक चाट मसाला आता है उसके माध्यम उस पर छींट करके उसके बाद उसके साथ में आप उसको खा सकेंगे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी मिलता है। इतनी टेस्टी मिलेगा कि आप जो घर में papad खाते हैं उससे ज़्यादा टेस्टी ये papad होता है। चाट मसाला ऊपर हल्का छींटने के बाद उसको खाया जाता है। तो ये थोड़ा सा और माल बचा हुआ है। अब बार बार आपको हम इसीलिए दिखा रहे हैं कि ताकि आप जो है सो समझ पाएंगे। जिसमें तेल ज़्यादा लगा है ये फट गया, उसमें दोबारा से थोड़ा आप डाल सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि फट गया तो इसको कैसे
जो भी मैं video अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास पहुँच जाए। Like, subscribe, bell icon घंटी दबा लें।